गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स टूडे वी विल स्टार्ट आवर रीजनिंग थर्ड लेसंस वाट कम नेक्स्ट मीन अगला क्या आएगा यहाँ पर अप्शन दी हुए गए है आपको चूज़ कि इसमें से कौन सा नेक्स्ट अप्शन इसमें आएगा जहां देख सकते ही आपको one two three four नसमर के डिजाइण दिए गये सेम डिजाइन के कार्ड्स है जिसमें देखना कौन सा है हुएंगा so there are option d is your correct answer because इसका डिजाइग सेम यह और इसमें गलर भी सेम है और इसके वार यह जनान पार आएगा five so option d is your correct answer so except person one what come next in इस सीरिस में next क्या आएगा अब देख सकते हो every third object the third pattern repeats for every जो सीरिज का pattern दिये गया है वो three number के बाद क्या है change हो जाता है जैसे girl boy then फिर से girl है तो इसमें से कौन से option आएगा इसमें option number d next one what come next in the series given इसमें भी क्या है the pattern पैटरन रपीट आफ्टर फॉर अबजक्ट पैटरन रपीट हो रहा है तो इसमें कौन सा आएगा ओप्शन नबर डी वट कम नेक्स इन डा सीरिज गिवन इसमें भी क्या आप देख सकते हो होर्से वो होर्डल क्रोस कर रहे हैं फर्स्ट में सेकंड में भी थार्ड में भी तो इसमें से कौन सा आप्शन आएगा आप्शन नबर सी इसमें भी क्या होर्से क्या क्रोस कर रहे हैं होर्डल्स ओके, what come next in the series given अब दे सक्योड टर्नल में से ट्रेन दीरे दीरे करके बाहर आ रही है option A में कम थी B में थोड़ी ज़ादा, C में थोड़ी ज़ादा तो इसमें से कौन सा option आएगा option number D what come next in the series given इस picture में क्या कर रहा है एक person क्या पॉल पेंट कर रहा है आप दे सकते हूं, first में थोड़ा किया था then second में ज़ादा, then third में ज़ादा तो इसमें कौन सा option आएगा correct option is A, because इसमें भी क्या है हाप से ज़ादा पॉल पेंट हो चुकी है what come next in the series given cake दीगी है cut pieces दीगी है, आपने देखना है इसमें से कौन सा सही पीछ है so option D is a correct answer because इसमें क्या है, जो cake cutting है वो gradually increase हुई है तो option D is a correct answer what come next in the series given look at there is cards आप देख सकते हो cards में जो number है, वो reduce हो रहे है then 5, 4, 3, 2 2 के बाद क्या आता है, what comes after 2 it's a 1 so option B is a correct answer what come next in the series given इसमें क्या है, आपको देख सकते हो ball में के x डले हुए है then first में 6 है then 5, then 4 and what comes after 4 it's a 3 so option A is a correct answer what come next in the series given इसमें क्या है, plant grow करते हो दुखाया गया, कैसे उसकी growing होती है first में थोड़ा सा, then फिर से grow, then उसका flowers है so option C is a correct answer इसमें भी क्या है, आप pictures देख सकते हो every 4 object रेवाद क्या है, pattern change हो रहा है so correct answer is option A so do in your book thank you